Form of a function. बहुत ध्यान से सुनना दोस्तों, ये बड़ा मजेदार सा टॉपिक है। सब ना हाथ के हाथ नोट्स बनाते रहेंगे। पिछली कुछ क्लासेस में कुछ मित्रों ने सजेस्ट किया कि वो हाथ के हाथ लिख नहीं पाते, इस कारण से कुछ चीजें बाद में रह जाती हैं। हाथ के हाथ के हाथ आज नोट करते रहना। फॉर्म ऑफ अ फंक्शन। प्यारे दोस्तों, ये पैरामीट्रिक फॉर्म क्या होती है, ये हमारी सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। हालांकि मैं इसको बगैर समझाए भी क्वेश्चन करूं तो हो जाएगा, लेकिन जब तक डीपर हमें कंसेप्ट का जानकारी ना मिले तब तक हम शायद अच्छे से टॉपिक को नहीं कर पाएंगे। तो पैरामीट्रिक फॉर्म क्या होती है उसको समझाने के लिए मैं आपके साथ एक एक्सपेरिमेंट लेता हूं, बहुत ध्यान से इसे सुनना। प्यारे दोस्तों, मैंने एक फंक्शन लिया, ये पैरामीट्रिक फॉर्म में ले रहा हूं मैं, this is parametric form. Parametric form क्या है उसे समझाने के लिए एक एग्जाम्पल ले रहा हूं। प्यारे दोस्तों, फंक्शन है x equal to t by four. अरे आप इस फंक्शन को देखें तो दो वेरिएबल हैं इस फंक्शन के अंदर। कोई भी फंक्शन लेंगे तो उसमें जनरली दो वेरिएबल होने चाहिए, इसमें भी दो वेरिएबल हैं। आप देख के बता सकते हैं कि क्या-क्या वेरिएबल है। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, आप कहेंगे x और t variable है। शाबाश मेरे दोस्तों। प्यारे दोस्तों, हमेशा फंक्शन में तो दो वेरिएबल x और y होते थे, यहाँ तो x और t आया। मैं इसके साथ एक फंक्शन और लिखता हूँ, बड़े ध्यान से इस फंक्शन को देखना, y equal to under root t. प्यारे दोस्तों, इस दूसरे फंक्शन के अंदर मैं आप पूछूं आपसे दो वेरिएबल क्या-क्या हैं, तो आप बोलेंगे y और t variable हैं। कौन-कौन से वेरिएबल हैं? Y और t। तब तो एक बड़ी मजेदार सी बात हो गई, इसमें x और t variable है, इसमें y और t variable है। प्यारे दोस्तों, हमने तो अभी तक ऐसा पढ़ा था कि फंक्शन में दो वेरिएबल होते हैं और उसके अंदर वेरिएबल होते हैं y equal to f x, x की टर्म में फंक्शन होना चाहिए। ये कैसा फंक्शन है जिसके अंदर x equal to t by four दिया और कॉमा करके y equal to root t दिया? कुछ तो इस फंक्शन की सुपर स्पेशलिटी होगी, ध्यान से सुनना। अब इसको थोड़ा सा सोचते हैं इस फंक्शन के बारे में। प्यारे दोस्तों, जब भी मुझे फंक्शन दिया और फंक्शन में कॉमा डाल के ये दो चीजें दी, एक ये वाली और एक ये वाली, तब मेरे दोस्तों इन दोनों फंक्शन को आप बड़े ध्यान से देखें। इसमें दोनों फंक्शन को देखने में लगता है तीन वेरिएबल हैं कुल मिला के, एक x, एक y और एक t। अब हम एक काम कर सकते हैं, अगर मैं इसे छोटा बनाना चाहूं तो इनको इकट्ठा कर सकता हूं दोनों फंक्शन को। इनको इकट्ठा करने की क्या तरकीब है उसको जरा सोचते हैं। इकट्ठा करने के लिए आप बड़े ध्यान से देखें, इसके अंदर भी t है और इसके अंदर भी t छुपा हुआ है। तो एक काम करता हूं, मैं पहले फंक्शन से t की वैल्यू निकालकर इसमें पुट कर देता हूं, तो कम, दोनों फंक्शन का कंपोजिट मिला जुला फंक्शन हो जाएगा। मैं यही काम करता हूं दोस्तों, पहले फंक्शन से मैं t की वैल्यू निकाला, प्यारे दोस्तों देखना क्या बन गई, 4x बन गई।
प्यारे दोस्तों, ये पहले फंक्शन से जो वैल्यू मैं निकाला, ये दूसरे फंक्शन में t की जगह पुट कर देता हूं। ध्यान से देखना, y equal to under root t की वैल्यू मेरी 4x थी तो मैंने 4x put कर दी। अरे रूट है, रूट से बचने के लिए, आसान करने के लिए स्क्वायरिंग बोथ साइड कर लूं। प्यारे दोस्तों, x ये बन जाएगा y square equal to four x. मजा आ गया मेरे दोस्तों, मेरी बात को अब बहुत ध्यान से सुनना, मैं कंक्लूड करता हूं। प्यारे दोस्तों, ये जो मेरे को फंक्शन दिया था ओरिजिनल, जो दो पार्ट में टूट कर दिया था, असल में ये इसी बात को कहता है, ये कहता है y square equal to four x को ही कहने की एक दूसरी कला है, जिसके अंदर एक नया इनोवेटिव वेरिएबल इंक्लूड कर लिया गया जिसका नाम है t। जब किसी x और y के फंक्शन को हम तोड़ के लिख लेते हैं, then this is called parametric function. प्यारे दोस्तों, इसका ग्राफ तो हमने सबने सीखा होगा, इस ये तो पैराबोला है, तो पैराबोला का ग्राफ देखना, हमने ऐसा इलेवेंथ है पढ़ा था, दो वेरिएबल होते हैं x और y, x की पावर वन है, जिसकी पावर वन है उस एक्सिस पे ग्राफ बनता है, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव साइड में बनेगा, नेगेटिव है तो नेगेटिव साइड में बनेगा। तो प्यारे दोस्तों, इसके अंदर हमने ये सीखा कि पैरामीट्रिक फॉर्म किसी फंक्शन को, किसी कॉम्प्लेक्स फंक्शन को तोड़कर डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन में लिख लेने की एक कला है, एक टेक्निक है। बहुत ध्यान से नोट्स बनाते रहना, समझते रहना मेरे दोस्तों, सावधानी से सबको करना है। प्यारे दोस्तों, एक एग्जाम्पल मैं इसका लिया, let this is called a as a example. मैं एक और सुंदर सा एग्जाम्पल लेता हूं, क्योंकि हमें इस पैरामीट्रिक फॉर्म का इस्तेमाल बहुत सारे अलग-अलग टॉपिकों के अंदर करना होगा। मैथ्स के अंदर ही इंटीग्रेशन आएगा दोस्तों, DERIVATIVE आएगा, एप्लीकेशन ऑफ DERIVATIVE आएगा, उसमें हम इसका बहुत इस्तेमाल करेंगे। मैं इसका एक बी एग्जांपल और देता हूं, बहुत ध्यान से इसको देखना। पैरामीट्रिक फॉर्म के अंदर मैंने फिर एक एग्जांपल लिखा x इक्वल टू, अब की जगह में जरा ध्यान से देखना क्या लेके आ रहा हूं। अरे आप कहेंगे तो ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन आ गए, मजा आ गया। प्यारे दोस्तों, पैरामीट्रिक फॉर्म में x इक्वल टू भी होता है और y इक्वल टू भी होता है। अगर x इक्वल टू वाले फंक्शन को देखें तो ये ट्रिग्नोमेट्रिक के फॉर्म में, मैं ऐसे ही y इक्वल टू करके लिखा two cos theta minus one. प्यारे दोस्तों, अगर आप इस फंक्शन को देखें दोनों को, तो ये तो ट्रिग्नोमेट्रिक की फॉर्म में, अगर ऊपर वाले से कंपेयर करें तो ऊपर वाले में कॉमन वेरिएबल t था। प्यारे दोस्तों, इसके अंदर कॉमन वेरिएबल आप कहेंगे साइन नहीं है, कॉस नहीं है, कॉमन वेरिएबल है प्यारे दोस्तों थीटा। अब मैं इस क्वेश्चन को कैसे करूं, इसको तो कंपोजिट बनाकर हमने ऐसे कर लिया। This is called parametric form of trigonometry function. जब भी ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन होगा तो उनका वेरिएबल जो होगा, उनका जो एंगल होगा वो हमारा वेरिएबल होगा। प्यारे दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, हम इससे अब इसको इकट्ठा कैसे करें, किस चीज का फंक्शन है उसको समझने के लिए, उसको समझने के लिए हम साइन थीटा की वैल्यू निकाल लेते हैं। साइन थीटा की वैल्यू अगर मैं निकालूं तो क्या निकलेगी, x minus one by two, देखना यही निकलेगी ना। इधर से मैं कॉस थीटा की वैल्यू निकालूं तो कॉस थीटा की वैल्यू क्या निकलेगी, y plus one by two.
प्यारे दोस्तों साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू आ गई, लेकिन मैं इनको अभी ज्वाइन नहीं कर सका। ज्वाइन करने के लिए एक अलग सी विधि का प्रयोग करता हूं, बिल्कुल ध्यान से देखना। क्या हम जानते हैं कि sine square theta plus cos square theta one होता है? हाँ बिल्कुल जानते हैं दोस्तों, ये तो टेंथ क्लास का फॉर्मूला है। इसके अंदर साइन की वैल्यू पुट कर दें तो मेरी वैल्यू क्या बनेगी, x minus one by two का होल स्क्वायर प्लस, शाबाश मेरे दोस्तों, बोल के बताओगे क्या बनेगा, y plus one by two का whole square equal to one. मेरे प्यारे दोस्तों नीचे टू का होल स्क्वायर फोर आ जाएगा, एलसीएम लेके मैं रिवर्स साइड ले जाऊं तो मेरा बन जाएगा x minus one का whole square plus y plus one का whole square equal to four. This is a wonderful equation प्यारे दोस्तों, मैं चमका लूं, कोई मुझे बता सकता है? आपने टेंथ इलेवेंथ क्लास का पॉलिनोमियल जरूर किया होगा, कॉनिक सेक्शन जरूर किया होगा, ये किस चीज की इक्वेशन है? This is equation of circle मेरे दोस्तों। तो सर्कल की इक्वेशन को ही लिखने की ये टेक्निक है जिसे हम पैरामीट्रिक फॉर्म के अंदर इस तरीके से लिख सकते हैं। प्यारे दोस्तों तो पैरामीट्रिक फॉर्म, फॉर्म क्या है उसका बेसिक आपको समझ में आया होगा, आया होगा। पैरामीट्रिक फॉर्म के अंदर हम एंगल्स कोई भी x और y के को या तो t के वेरिएबल के रिस्पेक्ट में अलग-अलग तरीके से लिख लेते हैं या कभी थीटा के रिस्पेक्ट में, और हम चाहें तो उन दोनों फॉर्म को क्लब करके ओरिजिनल फंक्शन को निकाल सकते हैं। कोई पूछ सकता है कि मन में कि क्यों करते हैं जी ऐसा, t के रिस्पेक्ट में क्यों अलग कर लिया? कोई बहुत बड़ा फंक्शन है तो उस फंक्शन को छोटा बनाकर DERIVATIVE करना आसान हो जाता है, इसीलिए हम इस तरीके का प्रयोग एक कंपोजिट, एक कॉम्प्लेक्स फंक्शन के अंदर अक्सर किया करते हैं। प्यारे दोस्तों बहुत ध्यान से इसको समझते रहना। पहले आप जो भी आपकी प्रॉब्लम हो, अभी मेरे पास एक भाई का फोन आ रहा था, कोई भी प्रॉब्लम हो किसी की, वो बाजू में नोट करो, मैं सबको मौका दूंगा, सब आज चर्चा करेंगे, बहुत ध्यान से करेंगे। अच्छा, आज की एक क्लास एक ट्रायल क्लास है, हमारी क्लास यूट्यूब के चैनल पे तो होती ही है। प्यारे दोस्तों आज जूम पे ट्रायल करके देखते हैं, अगर इस पे सक्सेसफुल रही तो इस पे बड़ी क्लासेस हम ले सकेंगे। अब जूम की शायद बहुत सारे मित्र जानते हो, अभी हम ट्रायल वर्जन पे ही काम कर रहे हैं, तो अभी इसमें जो हमारी पाबंदी है चालीस मिनट की, तो लगभग पैंतीस मिनट के बाद जब हम मीटिंग को बंद करेंगे तो हमारी क्लास का टाइम खत्म नहीं होगा, टाइम पूरा हम एक घंटा पढ़ाएंगे। जब हम क्लास की मीटिंग को बंद करेंगे तो उसके फौरन दो मिनट बाद बंद करके आप मीटिंग को लीव करेंगे। जब मैं मीटिंग को लीव करूंगा तब आप सबकी ऑटोमेटिकली मीटिंग लीव हो जाएगी। दो मिनट रुक करके दोबारा उसी जो लिंक पर क्लिक करके हम मीटिंग में वापस एंटर कर जाएंगे। तो इस चीज का ध्यान रखना। अभी हम क्वेश्चन को करेंगे आगे, इसके क्वेश्चन हम एनसीईआरटी से ले रहे हैं। एनसीईआरटी की अगर आपके पास किताब है तो उसे ओपन करके बैठें, और किताब नहीं है तो चलेगा मेरे दोस्तों, आप बहुत सावधानी से बस देखते रहें बोर्ड पे, मैं बोर्ड पे सारे क्वेश्चनों को लिखूंगा, आप अगले क्वेश्चन को बहुत सावधानी से देखें। प्यारे दोस्तों मैं एक क्वेश्चन ले रहा हूं यहां पर, क्वेश्चन के अंदर मैंने लिया ये एनसीईआरटी का। अब सावधानी से चलना और साथ साथ चलना, बिल्कुल सावधानी से चलना, क्योंकि दो चार क्वेश्चन हम अच्छे से कर लेंगे तो पूरी एक्सरसाइज मजे में कर पाएंगे। प्यारे दोस्तों हम यहाँ एक्सरसाइज एनसीईआरटी की स्टार्ट कर रहे हैं।
5.6। If you have a book please open it. शाबाश मेरे दोस्तों, इसका मैं पहला क्वेश्चन ले रहा हूं। पहला क्वेश्चन मेरे पास है x is equal to two A T, two A T का स्क्वायर और कॉमा डाल के y is equal to मुझे फंक्शन लिखा गया ए टी की पावर फोर। अच्छा, आप ध्यान से सुनना, जब भी हमें DERIVATIVE करना हो मेरे दोस्तों, दोबारा बोलता हूं, जब भी हमें DERIVATIVE करना हो, मैं चाहूं तो इन दोनों फंक्शनों को मिला के कंपोजिट करके x और y में कन्वर्ट करके DERIVATIVE कर सकता हूं, लेकिन कभी भी ऐसा मत करना, ऐसा करने से क्वेश्चन बड़ा हो जाएगा और उसका DERIVATIVE बड़ा आएगा। अगर हमें पैरामीट्रिक फॉर्म दिए तो हमें DERIVATIVE केवल और केवल पैरामीट्रिक फॉर्म में करना। अब मेरे बात को बहुत सावधानी से कंसेप्ट को समझना। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले मैं इस फंक्शन को ले लेता हूं जिसको मैंने ब्लू कलर से अंडरलाइन किया। आप मुझे देख के बताएं, इसमें सब देख के बताएं, बहुत ध्यान से देख के बताएं, क्या वेरिएबल है मेरे दोस्तों। आप कहेंगे इसमें दो वेरिएबल है, x और t। अब मेरे दोस्तों मैं यहां पर दोबारा एक बाजू में आपको लेके चलता हूं, एक छोटा सा फंक्शन मैं लिख लेता हूं y equal to x square plus x. प्यारे दोस्तों, जब हम इसका DERIVATIVE करते थे, कंपेयर इससे करेंगे, पहले इसको करते हैं, तब मेरे दोस्तों हम डिफरेंशिएट किसके रिस्पेक्ट में करते थे, x के रिस्पेक्ट में करते थे। प्यारे दोस्तों, जब DERIVATIVE x के रिस्पेक्ट में करते थे, यहां पर मेरा फंक्शन मैं दोबारा लिख दूं y equal to x square plus x है। प्यारे दोस्तों, जब हम इसका DERIVATIVE x के रिस्पेक्ट में करते थे तो प्यारे दोस्तों ध्यान से सुनना, x का DERIVATIVE तो क्या आता था, वन। ध्यान से x के रिस्पेक्ट में किया इसीलिए x का DERIVATIVE वन आता था, और दूसरे वेरिएबल y का DERIVATIVE आता था dy by dx. Two x power का किया, बेस का वन और फिर x का वन। जब x के रिस्पेक्ट में DERIVATIVE करते हैं तो कंक्लूजन की बात यह है कि वन DERIVATIVE लिखते हैं, लेकिन दूसरे वेरिएबल का y का DERIVATIVE dy by dx लिखते हैं। अब मेरे बात को बहुत ध्यान से सुने, आ जाएं इस फंक्शन पे, इसके दूसरे वाले फंक्शन पे जिसको मैं फ्लोरोसेंट कलर से स्पार्क किया प्यारे दोस्तों, इसके अंदर दो वेरिएबल क्या क्या हैं, आप कहेंगे y और t। प्यारे दोस्तों, इन दोनों फंक्शन में ब्लू और ग्रीन दोनों फंक्शन में कॉमन वेरिएबल बता दो। आप कॉमन वेरिएबल यहां t को कहेंगे, t time को इंडिकेट करता है। प्यारे दोस्तों, कोई मेरा मित्र कह सकता है इन दोनों में तो a भी है जी, आप उसे क्यों कांस्टेंट मानते हैं? प्यारे दोस्तों, ये एक्चुअल में इसका जवाब फिजिक्स के अंदर छुपा हुआ है। यहां पर t time को रिप्रेजेंट करता है, टाइम ऑलवेज वेरिएबल होता है और a इसीलिए कांस्टेंट प्रिज्यूम किया जाता है। जब भी t और a होंगे तो हम टाइम को वेरिएबल मानेंगे, a b c को कांस्टेंट मान लेंगे। प्यारे दोस्तों, इन दोनों में कॉमन वेरिएबल क्या है, t। प्यारे दोस्तों, अब आ जाओ इस ब्लू एरिया पे, जो कॉमन वेरिएबल हो ध्यान से सुनना, उसी के रिस्पेक्ट में DERIVATIVE करेंगे। तो मैं इसका DERIVATIVE कर रहा हूं, differentiate with respect to T. अब जब मैं t के रिस्पेक्ट में DERIVATIVE कर रहा हूं मेरे दोस्तों, अगर मैं t के रिस्पेक्ट में DERIVATIVE कर रहा हूं तो t का DERIVATIVE तो वन आएगा। T का DERIVATIVE क्या आएगा? वन। अब x का DERIVATIVE वन नहीं लिख सकता, ध्यान से सुनना, x का DERIVATIVE वन नहीं लिख सकता। कोई पूछे क्यों, अभी तक तो x का DERIVATIVE वन करते आए। प्यारे दोस्तों अभी तक इसीलिए वन करते आए क्योंकि हम DERIVATIVE x में रिस्पेक्ट में कर रहे थे। जब x का x के रिस्पेक्ट में करते हैं तब तो वन होता है, लेकिन यहां तो x का DERIVATIVE कर रहे हैं, x का DERIVATIVE कर रहे हैं, वो भी किसके रिस्पेक्ट में? T के रिस्पेक्ट में। तो प्यारे दोस्तों वन नहीं हो सकता, x दूसरा वेरिएबल है, t base variable है यहाँ पे, इसीलिए x का DERIVATIVE भी dx by dt लिखूंगा। This is very important concept. दोबारा से मैं बात करता हूं, कंसेप्ट को ध्यान से देखना। कोई मुझसे पूछ सकता है क्यों नहीं लिखा x का DERIVATIVE वन? दोस्तों क्योंकि हम DERIVATIVE x के रिस्पेक्ट में नहीं कर रहे, t के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं। तो t का DERIVATIVE वन होगा, t के अन्यथा कोई वेरिएबल आ जाए d वो वेरिएबल बाय dt लिखूंगा। प्यारे दोस्तों बिल्कुल ध्यान से देखते रहना। अब मैं आगे चलता हूं, DERIVATIVE t के रिस्पेक्ट में कर रहा हूं, टू ए कांस्टेंट है, ध्यान से देख लेना, टू ए कांस्टेंट इसीलिए एज it is, variable के साथ है इसीलिए as it is. T square का DERIVATIVE टू टी दोस्तों, और टी के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं इसीलिए DERIVATIVE वन होगा। मजा आ गया मेरे दोस्तों, I got the d x by d t, थोड़ा सा सॉल्व करके लिख दिया फोर ए टी। प्यारे दोस्तों मैं इसे चमका दूं। अब आता हूं मैं इस दूसरे फंक्शन पे, इस फंक्शन पे आता हूं, इसका भी DERIVATIVE कर रहा हूं प्यारे दोस्तों। कॉमन वेरिएबल t था तो t के रिस्पेक्ट में करूंगा ना, तो प्यारे दोस्तों y का DERIVATIVE क्या बनेगा? बहुत ध्यान से चिल्ला के बोलना है, सबको बोलना है, आप जहां बैठे हैं वहीं पर बोलना है, चिल्ला के कॉर्नर वाले रूम तक, मोहल्ले तक आवाज जानी चाहिए। Y का DERIVATIVE d y by d x मत लिख देना, बहुत ध्यान से देखना, d y by d x मत लिख देना, डी टी लिखना, क्योंकि टी के रिस्पेक्ट में चल रहा है मेरे दोस्तों, ध्यान से चलना। तो a as it is t की पावर फोर का क्या आएगा दोस्तों, फोर टी क्यूब, और पावर का हो गया टी बेस का करोगे तो वन आएगा ना भैया, टी के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं इसीलिए वन आएगा दोस्तों। D y by d t की वैल्यू क्या हो जाएगी दोस्तों, फोर ए टी क्यूब। मेरे प्यारे दोस्तों ये मेरा आ गया d y by d t और ये आ गया d x by d t. किसी भी क्वेश्चन के अंदर मुझे तो DERIVATIVE निकालना है, DERIVATIVE तो कोई मेरा मित्र कह सकता है निकल गया, लेकिन रुको दोस्तों, DERIVATIVE तो dv by d y by d t को नहीं कहते, d x by d t को नहीं कहते। DERIVATIVE जब भी निकालना हो तो उसका मतलब तो d y by d x निकालना था। बहुत ध्यान से सुनना, बहुत सारे लोग इसका एक फॉर्मूला रट लेते हैं, आप रटे नहीं, आप बहुत ध्यान से इस बात को समझे। मैं d y by d t निक-, निकालना चाहता हूं, d y by d x निकालना चाहता हूं, सॉरी, तो मेरे को उसके लिए क्या क्या पता है? एक तो d y by d t पता है, और dx by dt पता है। प्यारे दोस्तों, इन दोनों टर्मों को बहुत ध्यान से देखना। अगर मैं इस टर्म को ऊपर और इस टर्म को नीचे रख दूं, डिवाइड कर दूं, तो dt से dt cut जाएगा और dy by dx आ जाएगा। प्यारे दोस्तों, dy by dx निकालने के लिए मुझे क्या करना होगा, आप देखें, इसे रटना बिल्कुल नहीं। dy by dx upon dy by dt upon dx by dt कर दूं ना प्यारे दोस्तों। ऐसा करने से क्या होगा प्यारे दोस्तों, dt से dt cut जाएगा और dy by dx आ जाएगा। ये काट के मत दिखाना, ये तो मैं समझाने के लिए आपको बताया। मेरे मित्रों, अब मैं क्या करूं, ध्यान से देखना। dy by dt की वैल्यू क्या थी, dy by dt की वैल्यू थी फोर ए टी क्यूब। सब लिखते चलेंगे साथ साथ, four a t cube upon dx by dt की वैल्यू क्या थी प्यारे दोस्तों, फोर ए। अगर मैं इसको काट पीट दूं तो मेरा फंक्शन क्या आ जाएगा, फोर ए टी थी ना भैया। तो ध्यान से चेक कर लेना, this is four a t cube, this is four a t, cancel कर दो, my final answer is t square. मेरे प्यारे दोस्तों, this is wonderful, I got my answer. Answer को चमकाएं, पैरामीट्रिक फॉर्म को समझें, क्या है पैरामीट्रिक फॉर्म, उसको हमने बेसिक समझ लिया। पैरामीट्रिक फॉर्म को मैं चाहूं तो कंपोजिट करके एक्स और वाई की टर्म में बना सकता हूं, लेकिन सजेशन है DERIVATIVE के दौरान अगर कंपोजिशन करके बनाए तो बढ़ा जाता है, जैसा है वैसा ही चलें। अभी दोनों फंक्शन के अंदर कॉमन वेरिएबल t था, t के रिस्पेक्ट में DERIVATIVE किया, t का DERIVATIVE वन आया, x का dx by dt आया, y का t के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, इसीलिए गलती से भी dy by dx मत लिख देना, बहुत लोग यहाँ गलती कर देते हैं जल्दी से लिख के। प्यारे दोस्तों, dy by dt आया, dx by dt आया, t का वन आया, हमने फाइनल आंसर निकालने के लिए dy by dx निकालने के लिए dy by dt और dx by dt की डिवाइड करी। क्यों डिवाइड करी उसका भी प्रॉपर कारण समझ में आया। प्यारे दोस्तों, थोड़ा सा तेज चलना है, आप जल्दी से इसे लिखें, जल्दी से आप इसे लिखें, ध्यान से देखें, अच्छे से करें। मैं आ, सबके साउंड को अनम्यूट कर रहा हूं, अब आप सब बोल सकेंगे मेरे साथ। मैंने सबकी साउंड को अनम्यूट किया है, किसी को कोई प्रॉब्लम आए तो बोले। शाबाश, मेरे पास बहुत मित्रों की आवाज आ रही है। हाँ बोले दोस्त। आ, मेरे पास दोस्त चल रहा है तो मेरे पास क्लियर आ रही है, क्योंकि इसका कारण हो सकता है कि सिग्नल नहीं हो प्रॉपर। बाकी मित्रों के पास क्या स्क्रीन क्लियर है? बाकी सब मित्र बोले क्लियर है बाकियों के पास? हाँ चलो ठीक है मेरे दोस्तों, क्वेश्चन समझ में आया? जिंदल क्वेश्चन समझ में आया? अच्छा कोई बात नहीं, कोशिश कर दोस्त, नहीं, नहीं तो मैं तेरे को दूसरे तरीके से शाम को सात बजे आठ बजे भेज दूंगा, ठीक है। अब और किसी की और किसी की आवाज आई है? सबको सब देख लो, सब अपने आप को अब अनम्यूट कर सकते हैं, मेरे से चर्चा कर सकते हैं। किसी की कोई प्रॉब्लम है तो मुझे पूछें। किसी एक मित्र ने अपना नाम अपने नाम प्रॉपर नाम से भरे तो कोई भी किसी की कोई प्रॉब्लम? हाँ बोलो दोस्त, नाम बताओ। दोबारा देख मेरे भाई, नाम बताओ पहले अपना। निखिल दोस्त ध्यान से सुन, d y by d x की वैल्यू निकालनी है ना, d y by d x की वैल्यू निकालने के लिए d y by d t की डिवाइड करेंगे d x by d t से, डी टी से डी टी कट जाएगा और आंसर आ जाएगा। ठीक है भाई, ठीक, हम आगे चलेंगे दोस्तों, बिल्कुल ध्यान से चलना है, अच्छे से चलना है। जिंदल आ गया दोस्त, चलें आगे। मैंने वापसी सबको म्यूट किया है, अब आप बोल नहीं सकेंगे, अब खाली आप सुन सकेंगे। ध्यान से चलेंगे, ध्यान से चलेंगे, अच्छे से चलेंगे। प्यारे दोस्तों let's start the new question. अब थोड़ा सा क्वेश्चन को आगे बढ़ाएँगे। चलो जी, let's start a new question. प्यारे दोस्तों ये मैं नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहा हूं और ये ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन की फॉर्म में है, ध्यान से देखना। इस फंक्शन के अंदर मुझे, this is question number two of NCERT, इस क्वेश्चन के अंदर क्वेश्चन नंबर टू कर रहे हैं प्यारे दोस्तों, ध्यान से इसको देख के चलेंगे। Question is question number two, x equal to हमें दिया है ए कॉस थीटा और y इक्वल टू दिया है बी कॉस थीटा। बिल्कुल ध्यान से देख लें, x equal to a cos theta, b y equal to b cos theta. प्यारे दोस्तों इन दोनों फंक्शन के अंदर अगर आप ध्यान से देखें, ये पैरामीट्रिक फॉर्म में साफ दिख रही है। वेरिएबल क्या है प्यारे दोस्तों, दोनों का कॉमन वेरिएबल थीटा है। प्यारे दोस्तों अगर दोनों का कॉमन वेरिएबल थीटा है तो मेरे को DERIVATIVE तो थीटा के रिस्पेक्ट में करना चाहिए, तो मुझे यहां लिखना पड़ेगा differentiate with respect to theta. शाबाश दोस्तों, करेंगे DERIVATIVE थीटा के रिस्पेक्ट में। x का DERIVATIVE क्या आएगा दोस्तों, वन मत लिख देना, dx by d theta. Theta के रिस्पेक्ट में DERIVATIVE करना है, इसीलिए यहाँ कांस्टेंट a और यहाँ कांस्टेंट b, ये a और b है जो कांस्टेंट है प्यारे दोस्तों। A as it is cos theta का DERIVATIVE दोस्तों माइनस साइन थीटा होता है, और क्योंकि हम थीटा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं इसीलिए थीटा का वन होगा। प्यारे दोस्तों थोड़ा सा आगे चलते हैं, y का चलते हैं। y का DERIVATIVE होगा dy by d theta, theta के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं इसीलिए dy by d x मत लिख देना।
प्यारे दोस्तों b as it is, b as it is मेरे दोस्तों, कॉस थीटा का DERIVATIVE होगा माइनस साइन थीटा, और थीटा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं इसीलिए एंगल का वन होगा। प्यारे दोस्तों I got by got the dx by d theta and dy by d theta. बहुत ध्यान से देखें, अब मैं चाहता हूं dy by dx निकाल लूं, बिल्कुल सिंपल सा है। तो मैं क्या करूंगा, dy by d theta की डिवाइड करूंगा मेरे दोस्तों dx by d theta से। क्यों डिवाइड करी? क्योंकि अगर d theta से d theta cut जाए तो dy by dx आ जाएगा। प्यारे दोस्तों अगर मैं इन दोनों की डिवाइड कर दूं तो मेरे पास minus b sine theta upon a sine theta आ जाएगा, जो कि कट पिट के माइनस बी बाय ए आ गया। पैरेलल चलना, मजेदार से चलना, शानदार से क्वेश्चन है, तेजी से चलो, ध्यान से चलना है, अच्छे से चलना है, समझ के चलना है। अच्छे से करेंगे, सब बढ़िया से करेंगे, ध्यान से करें, तेजी से करें, सब समझदारी से करें, तेजी से कर लें ताकि हम अगले क्वेश्चन पर चल सकें। शाबाश मेरे दोस्तों, कीप it up. मेरा अगला क्वेश्चन मैं स्टार्ट करता हूं। प्यारे दोस्तों अगला और भी स्मार्ट क्वेश्चन है, बहुत मजा आएगा, साथ साथ करना। कुछ लोगों ने शिकायत की थी कि भैया लिखा हुआ ब्लर्ड आ रहा है, कुछ का अगर कभी-कभी क्या होता है कि हमारी इंटरनेट स्पीड कम हो जाती है, आपकी तरफ से भी हो सकती है और मेरी तरफ से भी हो सकती है, तो वीडियो ब्लर्ड हो जाएगी। हालांकि मेरे पास यहाँ पे इस वक्त सही आ रही है, तो आप चिंता नहीं करें और क्वेश्चन को करें, और आप थोड़ा सा मैं बड़ा लिखूंगा ताकि ब्लर्ड होने पर भी आप और हम देख सकें। प्यारे दोस्तों अगले क्वेश्चन पे आते हैं। This is very smart question, ध्यान से देखना। प्यारे दोस्तों हम अक्सर क्लास के अंदर कहते थे हम होंगे, हाँ कामयाब। प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री पहले करके दिखाना, जिसका पहला हो जाए वो हैंड रेज करेगा। प्यारे दोस्तों x equal to sine t है और y equal to cos two t है। प्यारे दोस्तों अब ध्यान से देखना, बहुत बढ़िया, सुनंदा और कुणाल ने कहा उनका हो गया, शाबाश। प्यारे दोस्तों अच्छे से करेंगे सब। कॉमन वेरिएबल t है, कॉमन वेरिएबल क्या है, t। तो DERIVATIVE किसके रिस्पेक्ट में करें, differentiate with respect to t। प्यारे दोस्तों पिछला DERIVATIVE थीटा के रिस्पेक्ट में था, इसीलिए x का मैं लिख रहा था dx by d theta, लेकिन अभी तो t के रिस्पेक्ट में है मेरे दोस्तों, इसीलिए x का DERIVATIVE मैं dx by dt लिखूंगा प्यारे दोस्तों, और sin t का DERIVATIVE cos t आएगा, और एंगल जब मैं t का करूंगा तो वन आएगा क्योंकि t के रिस्पेक्ट में कर रहा हूं। Y का DERIVATIVE प्यारे दोस्तों dy by dt, अरे इसका एंगल गड़बड़ है इसीलिए चेन रूल से होगा, पावर है नहीं, पहले मेरे दोस्तों बेस का करेंगे। मेरे मित्रों करें आप, मैं इस मीटिंग को थोड़ी देर के लिए लीव कर रहा हूं और हम दोबारा से मिलेंगे। तू कर सकती है मीटिंग को लीव, हो गई अपने आप हो गई ना, दोबारा जा मेरे को दिखा होस्ट है तू।
एक बार सब ज्वाइन हो जाएं फिर हम आगे चलेंगे। सब एक बार ज्वाइन कर लें। मेरी आवाज, मेरी आवाज आ रही है? सब ज्वाइन कर लें एक बार, फिर हम स्टार्ट करेंगे। इसको बाहर कर। मेरे को म्यूट कर, मेरा काम। चलो मेरे दोस्तों करें क्वेश्चन को इसको आगे स्टार्ट। चेन रूल से हम करें तो पहले पावर का, पावर है नहीं, फिर बेस का, बेस का करें तो कॉस का क्या होगा दोस्तों, माइनस साइन टू टी, ये बेस का हो गया। एंगल का करें तो दोस्तों टू होगा, दोस्तों d x by d t आ गया, d y by d t आ गया। मेरे प्यारे दोस्तों d y by d x मुझे निकालना है, तो क्या करें दोस्तों, d y by d t की डिवाइड कर दें d x by d t से, डी टी से डी टी कट जाएगा, ये आ जाएगा ना दोस्तों। तो this is minus two sine two t upon cos t. अब थोड़ा सा ध्यान से सुनना मेरे प्यारे दोस्तों, जब भी मेरा आंसर होगा मुझे कोशिश करनी है उस आंसर को सबसे स्मॉलेस्ट फॉर्म में सिंप्लीफाई करके लिखना। प्यारे दोस्तों यहाँ पर हमारी ये कोशिश रहनी चाहिए जब भी ट्रिग्नोमेट्री हो तो एंगल सेम बनाएंगे। एंगल सेम बनाने के लिए मुझे ऊपर एक फॉर्मूला दिखता है, आप में से बहुत मित्रों को दिखता होगा साइन टू ए का फॉर्मूला। इलेवेंथ में हम बहुत गा के लिखते थे, बनाते थे इस फॉर्मूले को। फॉर्मूला था two sine A cos A. कोई पूछ सकता है जी ये फॉर्मूला आप क्यों लगा रहे हैं, अगर मैं ये फॉर्मूला लगाऊं तो नीचे देखें कॉस कट जाएगा प्यारे दोस्तों, इसीलिए मैं ये फॉर्मूला लगा रहा हूं। मेरे प्यारे दोस्तों ध्यान से देखो, minus two sine two t की value two sine t cos t हो जाएगी ना, और नीचे cos t as it is. प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों मजा आ गया, कॉस से कॉस कैंसिल हो गया और मेरा आंसर आ गया माइनस फोर साइन टी। प्यारे दोस्तों कीप it up, जल्दी से करेंगे, अच्छे से करेंगे, पूरी समझ के साथ करेंगे, सावधानी से करेंगे। ट्रिग्नोमेट्री के अंदर थोड़े बहुत फॉर्मूले जो लगते हो वो हम लगाएंगे और अच्छे से करेंगे। आगे चलते हैं दोस्तों, सबको आ रहा है ना भैया? सब ध्यान से करना, अच्छे से करना, पूरी समझ के साथ करना मेरे दोस्तों। माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज, प्यारे दोस्तों फोर्थ क्वेश्चन ऐसा ही है, मैं जानबूझ के फोर्थ क्वेश्चन को छोड़ रहा हूं आपके लिए। मैं आपके लिए सीधा आता हूं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। प्यारे दोस्तों साथ साथ चलना, ध्यान से चलना। This is question number five. What it says, question number five is x equal to cos theta minus cos two theta. दूसरा फंक्शन मुझे y इक्वल टू क्या दिया दोस्तों, sine theta minus sine two theta. मेरे प्यारे दोस्तों अब जरा ध्यान से इन दोनों फंक्शनों को देखें। आप इन दोनों फंक्शनों को देखेंगे तो इन दोनों फंक्शनों के अंदर आप पाएंगे कि वेरिएबल अब की बार t नहीं है, अब की बार वेरिएबल है थीटा। जो भी कॉमन वेरिएबल दोनों फंक्शन में होगा पैरामीट्रिक फॉर्म के अंदर, तो उसका DERIVATIVE उन्हीं कॉमन वेरिएबल के रिस्पेक्ट में करेंगे। तो यहां मैं विद रिस्पेक्ट टू थीटा लिखूं। और दोस्तों कोई भी भूल ना जाए, ये लिखना बहुत जरूरी है कि किसके रिस्पेक्ट में हमने DERIVATIVE किया।
अब x का DERIVATIVE क्या होगा आपको बताना होगा। क्या मैं वन लिख दूं, क्या मैं dx by dt लिख दूं मेरे दोस्तों? ना मेरे दोस्तों, हम सब लिखेंगे dx by d theta, क्योंकि थीटा के रिस्पेक्ट में DERIVATIVE करते हैं प्यारे दोस्तों। Cos theta का DERIVATIVE माइनस साइन थीटा, आप बहुत ध्यान से देखना, ये माइनस एज it is. प्यारे दोस्तों इसका DERIVATIVE तो चेन रूल से होगा, पहले पावर का करता जो कि है नहीं, फिर बेस का करूंगा, बेस का करूंगा तो एक और कॉस का एक माइनस आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा दोस्तों साइन टू थीटा। फिर एंगल का भी करेंगे दोस्तों, देखना ये एंगल का भी करेंगे ना, तो इसका इनटू में टू और हो जाएगा दोस्तों। DERIVATIVE हो गया dx by d theta. Y का DERIVATIVE हम कर रहे हैं dy by d theta, sine theta का DERIVATIVE cos theta minus as it is, theta के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं इसीलिए एंगल थीटा का वन होगा, साइन टू थीटा का बेस का किया पहले कॉस टू थीटा और एंगल का किया तो इंटू टू। प्यारे दोस्तों देख लो, ये समझ में आ गया मेरे दोस्तों। मुझे यहां निकालना है d y by d x. D y by d x निकालने के लिए मुझे क्या करना होगा, d y by d theta upon d x by d theta. D y by d theta की वैल्यू मेरे पास क्या थी, यही थी ना दोस्तों। This value is cos theta minus two cos two theta upon, ये वैल्यू लिख दूं, अच्छा होगा मैं पहले पॉजिटिव वाला लिख दूं, तो two sine two theta minus sine theta. प्यारे दोस्तों अब मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, मैं यहां तक पहुंच गया। प्यारे दोस्तों अब सवाल ये उठता है कि मैं इसको सॉल्व करूं, कितना सॉल्व करूं। अब इसको जरा समझना प्यारे दोस्तों, ये एक ऐसा फंक्शन है जो कि ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है और ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का कोई दीनमान नहीं होता, हम कितना भी सॉल्व कर सकते हैं। मैं चाहूं तो इसको आगे 50 स्टेप तक सॉल्व कर सकता हूं प्यारे दोस्तों। हो सकता है 5 स्टेप तक सॉल्व करके छोड़ दूं, हो सकता है 3 स्टेप तक सॉल्व करके छोड़ दूं। एक बच्चे को पेपर में कैसे पता चले कि कितना करना है और कितना नहीं करना? नियम नंबर 1, अगर क्वेश्चन में टू प्रूव लिखा है कि DERIVATIVE ये निकालना है, dy by D x कोई सर्टेन लिखा है कि ये निकालना है, तब तो दोस्तों कोई सवाल नहीं है, तब तो मेरे को DERIVATIVE करके वहीं तक पहुंचाना है। अगर उसने प्रूफ का स्टेटमेंट नहीं लिखा तो मेरी मर्जी में जहां मर्जी तक छोड़ूंगा। प्यारे दोस्तों बड़े ध्यान से सुन लेना, मेरी मर्जी में जहां मर्जी तक छोड़ूंगा। तो प्यारे दोस्तों इसका प्रूफ ऊपर वाला मैं कैसे करूं, यहां पे मैं थोड़ा सा सजेशन दूंगा। मैं चाहूं क्योंकि, क्योंकि मुझे प्रूविंग स्टेटमेंट नहीं है तो यहीं तक छोड़ दूं, इट्स ओके। मैं चाहूं तो एक ओपिनियन देता हूं, यहां पर cos 2a का फॉर्मूला लग रहा है प्यारे दोस्तों, यहां पर sin 2a का फॉर्मूला लग रहा है, ट्रिग्नोमेट्री का बेसिक कंसेप्ट लगा के एंगल सेम बना लूंगा, उससे थोड़ा बड़ा हो जाएगा, छोटा नहीं होगा मेरे दोस्तों। तो जितना आप थोड़ा बहुत सॉल्व कर सकें, 10 लोग सॉल्व करेंगे, क्योंकि इसको सॉल्व करने के अनंत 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 तरीके हैं, बहुत सारे तरीके हैं। मैं एक तरीके से करूं, आप दूसरे तरीके से करें, और दोनों तरीके मैं जानता हूं सही है, इसीलिए मैं आगे के स्टेप नहीं लिखता। आप बहुत सारे मेरे प्यारे मित्र हैं, सभी प्यारे मित्र अपने तरीके से करें, आए जो आने दें।
जरूरी नहीं है इसका आंसर पीछे से मिले, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है, कहां तक कितना सॉल्व करना है ये बुक में मेंशन नहीं है, क्वेश्चन में मेंशन नहीं है, तो कहीं तक भी मैं सॉल्व किया जा सकता है। तो पीछे से मिल जाए आंसर ठीक, नहीं मिले तो बिल्कुल गलत नहीं, आपका आंसर सही है। प्यारे दोस्तों इसे जितना सॉल्व हो सके उतना अपने हिसाब से सॉल्व कर लेना। प्यारे दोस्तों आगे चलते हैं, मेरा अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा है, that is the sixth question. प्यारे दोस्तों मैं आगे चल रहा हूँ, बड़ा शानदार क्वेश्चन है, हम सिक्स क्वेश्चन पे चलेंगे, शाबाश, जल्दी जल्दी चलेंगे, इसको घर पे बाद में कर लीजिएगा पूरा। हम सिक्स क्वेश्चन को स्टार्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है देखें, आसान से क्वेश्चन है बहुत। आज के मेरे कुछ मित्र हो सकता है कुछ ने तो ये मेरे से पहले स्पीड लगा कर कर रहे हो, मेरी उनको बहुत शुभकामनाएं, बड़ा मजा आ रहा होगा उन मित्रों को जो मुझसे आगे चल रहे हैं। तो जो आगे चल रहे हैं वो अपनी स्पीड को बनाए रखें और करें दोस्तों। प्यारे दोस्तों आए, अब मुझे कहता है DERIVATIVE करें, ध्यान से देखें DERIVATIVE किसके रिस्पेक्ट में करें। प्यारे दोस्तों थीटा कॉमन वेरिएबल है तो थीटा के रिस्पेक्ट में हम DERIVATIVE करेंगे। तो मैं लिखा differentiate with respect to theta. मेरे प्यारे दोस्तों x का DERIVATIVE होगा dx by d theta. प्यारे दोस्तों a constant है, वेरिएबल के साथ है, इसीलिए एज it is. Theta का DERIVATIVE थीटा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं वन, साइन थीटा का DERIVATIVE कॉस थीटा, शाबाश दोस्तों कीप it up. Y का DERIVATIVE dy by d theta, a as it is one का DERIVATIVE देखना जीरो होगा और कॉस थीटा का DERIVATIVE माइनस साइन थीटा होगा। दोस्तों DERIVATIVE आ गया, dy by D x मुझे निकालना है। प्यारे दोस्तों क्या करना चाहिए, dy by d theta upon d x by d theta निकालूंगा। प्यारे दोस्तों दोनों की डिवाइड कर दी, dy by d theta मैं ऊपर लिख दिया, यही है ना dy by d theta, इसे मैं ऊपर लिखा a sine theta upon denominator में a one minus cos theta. Trigonometry function फिर दोबारा से आया, लेकिन मैं चाहूंगा मैं सॉल्व करके दिखाऊं, मैं सॉल्व करूंगा प्यारे दोस्तों। ए से ए कैंसिल हो गया, नीचे अगर मैं इतना छोड़ दूं तो कोई गलती नहीं है, लेकिन चाहता हूं सॉल्व करके दिखाऊं। प्यारे दोस्तों डिनोमिनेटर में वन माइनस कॉस ए का मशहूर फॉर्मूला ग्यारहवीं क्लास का दिखाई दे रहा है, किसी मित्र को फॉर्मूला याद हो तो बोलो। प्यारे दोस्तों बहुत सारे मित्र बिल्कुल बढ़िया बोल रहे होंगे, two sine square A by two, ये फॉर्मूला ऊपर देखना, अगर मैं ये फॉर्मूला डिनोमिनेटर में लगा दूं two sine square theta by two, तो मेरे दोस्तों नीचे का एंगल हाफ हो जाता है। अब मैं ऊपर का एंगल भी हाफ बनाऊंगा क्योंकि नियम है ट्रिग्नोमेट्री का एंगल सेम होना चाहिए। तो साइन ए का हाफ एंगल फॉर्मूला क्या था प्यारे दोस्तों, two sine A by two cos A by two. क्या मैं ये फॉर्मूला यहां लगा सकता हूं? क्यों लगाया? क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री का नियम है एंगल सेम बना के रखना है मेरे दोस्तों। प्यारे दोस्तों ध्यान से चलना, अच्छे से चलना, किसी का कुछ छूट जाए, किसी की क्लास नहीं हो पाए तो मैं शाम सात बजे तक यूट्यूब के अपने चैनल पर इस एपिसोड को पब्लिश कर दूंगा। तो देखते हैं एक आधे दिन कि किस तरीके से जूम की क्लासेस होती हैं, उसके अंदर क्या रहता है। किसी को कोई भी प्रॉब्लम हो मुझे व्हाट्सएप करके अपनी प्रॉब्लम जरूर बताना ताकि हम सॉल्व कर सकें उस प्रॉब्लम को। प्यारे दोस्तों इसे सॉल्व करें तो देखें दो से दो कट गया, अरे मजा आ गया, और भी कटा क्या कुछ, अरे एक साइन से एक साइन भी कट गया, अरे इतना ही छोड़ूं क्या, अरे नहीं, फिर मजा आ गया दोस्तों। Minus cos by sine theta, ये तो minus cot theta by two हो गया दोस्तों। This is d y by d x, this is wonderful. Answer को चमका ले प्यारे दोस्तों, बहुत शानदार है सेवंथ क्वेश्चन। आए सेवंथ क्वेश्चन करेंगे, सब आ जाएं सेवंथ क्वेश्चन पे, ध्यान से करेंगे, अच्छे से करेंगे, सब बढ़िया से स्पीड बना के करेंगे। प्यारे दोस्तों सेवंथ क्वेश्चन मार्क कर लें, इंपॉर्टेंट है, ये सीबीएसई में आया हुआ क्वेश्चन है। मैं इसको रब कर लूं ना, आओ जी आगे चलेंगे। मैं इसे रब किया प्यारे दोस्तों, ध्यान से देखेंगे। सेवंथ क्वेश्चन हम कर रहे हैं। अब ये चौकन्ने होके करना प्यारे दोस्तों। X equal to sine, Sunanda ने हैंड रेज किया है, सुनंदा थोड़ी देर में प्रॉब्लम लूंगा बहन, पहले ये छोटा सा टॉपिक कवर करूं। Sine cube t upon under root cos two t, फिर मुझे दूसरा फंक्शन दिया y equal to cos cube t upon under root cos two t. कोई भी मित्र जिसको प्रॉब्लम पूछना हो, थोड़ा सा मैं रुकूंगा ताकि मैं अभी पहले क्वेश्चंस को ले लूं इसको, फिर आपकी प्रॉब्लम को लेता हूं। जिंदल अभी प्रॉब्लम को लेते हैं, पहले क्वेश्चन देख लें दोस्तों, ये क्वेश्चन कुछ खास है। प्यारे दोस्तों ध्यान से देखें, इस क्वेश्चन को, इसको करने के लिए कौन-कौन से रूल लगाने चाहिए मुझे, आप बहुत ध्यान से देखें कौन-कौन से रूल लगाने चाहिए। समवन can say अरे क्वोशंट लगेगा, हाँ जी बिल्कुल लगेगा। समवन can say अरे चेन लगेगा, हाँ जी पक्का लगेगा जी। अरे क्वोशंट भी लगेगा चेन भी लगेगा, ये तो बड़ा हो गया। जब भी बहुत बड़ा क्वोशंट और चेन लगता हो तो दोस्तों चेन से मत करना, क्वोशंट से मत करना, आप लॉग से करना। तो मैं इस क्वेश्चन को कैसे कर रहा हूं, taking log both side, log rule वाला क्वेश्चन है, ध्यान से करना। मैंने लॉग लिया दोस्तों दोनों तरफ, ध्यान से बिल्कुल साथ साथ चलो। लॉग एक्स इक्वल टू, अरे जब मैं लॉग ले लूंगा, देखना मैं इसी स्टेप में लिख लेता हूं, लॉग ले लिया, इस तरफ भी लॉग ले लिया, तब मेरे दोस्तों लॉग एम बाय एन का फॉर्मूला बन जाएगा ना। दोनों तरफ मैंने इसी स्टेप में ले लिया, लॉग एम बाय एन का मेरा फॉर्मूला बन जाएगा। तो मैं क्या लिख सकता हूं, log sine cube t, देखना साइन क्यूब टी को मैं ऐसे करके लिख लूं, माइनस लॉग का एंगल क्या था दोस्तों, कॉस टू टी की whole power half, under root का मतलब हाफ होती है, क्या मैं हाफ ऐसे लिख लूं? ध्यान से देखो, अरे लॉग करने से मेरे को मजा आ गया, क्वोशेंट रूल से मैं बच गया, और ये पावर भी आगे आ जाएगी ना दोस्तों। चलो दोस्तों स्टार्ट करेंगे आगे, पावर को आगे ले जाओ, इस क्यूब को आगे ले जाओ, क्या बन जाएगा, three log sine t minus one by two log cos two t. बिल्कुल ध्यान से देखो, बिल्कुल ध्यान से करना है, अच्छे से करना है, सबको करना है। मैं रुकता हूं ताकि आप पैरेलल पहुंचे। लॉग लिया दोनों तरफ, लॉग क्यों लिया, क्योंकि बहुत बड़ा प्रोडक्ट क्वोशेंट चेन रूल लगता था, लॉग एम बाय एन का फॉर्मूला लगा लिया, लॉग एम की पावर एन के कारण पावर आगे ले गए। अब DERIVATIVE करूं, अरे दोनों फंक्शन में कॉमन वेरिएबल क्या था दोस्तों, टी था, तो differentiate with respect to t करेंगे ना दोस्तों। करो दोस्तों टी के रिस्पेक्ट में। अब ध्यान से, लॉग का DERIVATIVE वन बाय एक्स, अब रुको, यहां पर लोग गलती करते हैं, लॉग एक्स का DERIVATIVE वन बाय एक्स लिख के आगे चलते हैं दोस्तों, एक्स के रिस्पेक्ट में नहीं चल रहा, टी के रिस्पेक्ट में चल रहा है, इसीलिए एक्स का DERIVATIVE वन ना होगा, एक्स का DERIVATIVE क्या होगा, d x by d t. ध्यान से देखना। अब आगे चलते हैं, थ्री एज it is, इस लॉग का चेन रूल से होगा प्यारे दोस्तों, इस लॉग का DERIVATIVE होगा वन बाय कॉस टी, फिर एंगल साइन का क्या होगा, वन बाय साइन टी, मैं इसको सही करूं, वन बाय साइन टी, ये लॉग का हो गया, एंगल का करा तो कॉस टी हो गया, फिर उसके भी एंगल का करा तो टी का वन होएगा, हाफ लॉग का किया तो one by cos two t होगा मेरे दोस्तों, फिर बेस का हो गया, एंगल का करूं कॉस का तो माइनस साइन टू टी होगा, उसके भी एंगल का करूं तो दोस्तों टू होगा। ध्यान से करो इसके DERIVATIVE को, ध्यान से करो इसके DERIVATIVE को। तो मेरे दोस्तों मेरा DERIVATIVE आ गया d x by d t equal to x into, ये क्या था भैया, थ्री कॉस अपॉन साइन, क्या कॉट टी हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, दो से दो कैंसिल हो जाएगा दोस्तों, sine upon cos tan two t हो जाएगा। प्यारे दोस्तों बता दो d x by d t की वैल्यू तो निकाल ली, लेकिन किसकी वैल्यू मुझे पुट करनी चाहिए, एक्स की। एक्स की क्या वैल्यू थी दोस्तों, sine cube t upon under root cos two t, ये टर्म एज it is, प्यारे दोस्तों, जिस तरीके से मैं dx by D T निकाला, ध्यान से देखना, जिस तरीके से मैं dx by D T निकाला, इसी तरीके से लॉग लेके क्या निकालेंगे, dy by D T. dy by D T निकाल कर क्या हम छोड़ देंगे ना मेरे दोस्तों, dy by D T निकाल के मुझे dy by D x निकालना है, उसके बाद dy by D T की dx by D T से डिवाइड करेंगे और आंसर लेकर आएंगे। फाइनल आंसर निकाल लेना प्यारे दोस्तों। शानदार क्वेश्चन है, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है, जितना काट पीट सके सॉल्व कर सके मैक्सिमम सॉल्व कर लेना, अपने तरीके से सॉल्व करना। पांच अलग अलग मित्र अलग अलग तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, मिलेगा नहीं फाइनल आंसर, मिलाने की कोशिश भी नहीं करना, सावधानी से करना, अच्छे से करना। प्यारे दोस्तों ध्यान से आज की क्लास कैसी रही, उस क्लास का कैसा समझ में आया कैसा नहीं आया, उसे थोड़ा सा मुझे रिव्यू करना। मैं सभी मित्रों को अनम्यूट कर रहा हूं प्यारे दोस्तों। प्यारे दोस्तों सब अपने, अ, नीचे यहाँ कॉर्नर पे वॉइस कॉलम है, उसको लेके पूछ सकते हैं। कुछ मित्रों की आवाज मुझे आने लगी, हाँ पूछें भैया, नाम बोल के पूछना है। हेलो, आप थोड़ा लेट आए होंगे, स्टार्टिंग से नहीं किया, टाइम से आना चाहिए मेरे भाई। आप अगली क्लास के अंदर आप ऐसा करें, आज सात बजे यूट्यूब पे कवर कर लें इसको। और कोई बोलना चाहेगा? हाँ हाँ, ये वाला, ये वाला, हाँ हाँ दोबारा देखिए, यही वाला ना भाई। लॉग का करेंगे तो दोस्त वन बाय एक्स, एक्स का करेंगे तो d x by d t, three as it is, फिर लॉग का एंगल है तो लॉग का किया तो वन बाय थीटा होता है, वन बाय साइन थीटा, फिर साइन का कॉस टी माइनस, इसमें फिर चेन रूल हाफ, लॉग का किया तो one by cos t, cos का minus sine two t, angle का टू। ठीक दोस्त? अच्छा प्यारे दोस्तों, हाँ मेरे दोस्त जिंदल, अब कुछ राइटिंग समझ में आई? थोड़ा सा ब्लर है, उसको मैं एक बार देखता हूँ क्लास के बाद कि क्या है रहा मैटर। और अच्छा, इसकी ना सभी मित्र ध्यान से सुने मेरी पहले बात, सारे क्वेश्चन करके आने ग्यारह तक, इलेवन तक। हालांकि इलेवन सबसे स्मार्ट है, इसके अंदर क्वेश्चन नंबर एट और नाइन बहुत अच्छे हैं, सब करना, ठीक है जी। सब बोलेंगे जय हिंद। आवाज तेज से आनी चाहिए, ऐसा लग रहा है मरे मरे बैठे हुए हैं मेरे मित्रों, खाना नहीं खा के बैठे क्या आज? तेज से बोलना है जय हिंद।
वेरी गुड प्यारे दोस्तों, ये इस क्लास को इसी तरीके से कंटिन्यू कर रखेंगे। थोड़ी देर के बाद ACCOUNTS की क्लास है। ACCOUNTS की क्लास के अंदर जो भी मेरे ACCOUNTS के मित्र हैं वो लॉग इन करेंगे। आज की क्लास का फीडबैक मुझे जरूर देंगे। किसी भी मित्र का कुछ रह गया हो तो मैं यूट्यूब चैनल चैनल पे आठ नौ बजे तक डाल दूँगा, तब तक पहुँच जाना। ठीक भैया, ACCOUNTS की क्लास का भी डाल दूँगा दोस्त, निखिल डाल दूँगा भाई, तेरे लिए जरूर डालूँगा। ठीक है जी, thank you दोस्तों, गुड बाय, जय हिंद टू ऑल।